नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। तो all gentleman cadets, how are you? I hope you all are very fine and keep studying. आप जो है अच्छी तरीके से अपनी जो है स्टडी कर रहे हो और भली भांति प्रकार से ही आप आने वाले समय के लिए, आने वाले एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहे हो। तो दोस्तों, जब हम पढ़ाई करते हैं तो प्रीवियस ईयर में जो प्रश्न पूछे जाते हैं, पिछले सालों के जो प्रश्न पूछे जाते हैं, वो बहुत ही महत्वपूर्ण रहते हैं हमारे लिए। और उन प्रश्नों के आधार पर जो है हम भली भांति प्रकार से एक फ्रेमवर्क हमारे दिमाग में बना सकते हैं कि हमारे आने वाले एग्ज़ाम में किस लेवल के और किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। nda की जब हम बात कर रहे हैं, national defence academy का पेपर जो यूपीएससी के द्वारा आयोजित करवाया जाता है, उसमें किस स्तर के सवाल पूछे जाते हैं, किस टॉपिक में से ज़्यादातर सवाल पूछे जाते हैं, उसी को लेकर हम एक परिचर्चा रख रहे हैं और प्रीवियस ईयर के पेपर जो है वो सॉल्व करवा रहे हैं। उसी कड़ी के अंतर्गत मैं आज आपके लिए nda 2020 में, nda 2020 का जो पेपर हुआ था उसमें जो प्रश्न आपसे पूछे गए थे उनका सॉल्यूशन हम देखेंगे कि उसके सही उत्तर क्या-क्या है और एक दिमाग के अंदर एक फ्रेमवर्क बनाने की कोशिश करेंगे कि कहाँ-कहाँ से किस-किस टॉपिक में से सवाल पूछे जा रहे हैं, जिसके आधार पर हम हमारी आगे की तैयारी को भी पूरा कर पाए। तो आइए दोस्तों शुरू कर देते हैं प्रीवियस ईयर के पेपर में nda 2020 के फर्स्ट और सेकंड में दो जो पेपर होते हैं, फर्स्ट और सेकंड में जो प्रश्न पूछे गए थे उनके सॉल्यूशन को। इसके अंतर्गत हम हिस्ट्री, पॉलिटी और करंट अफेयर के जो सवाल पूछे गए थे वो मैं आपको यहाँ पर आपके सामने रखने वाला हूँ। तो आइए शुरू करते हैं। पंचवर्षीय योजना पहली बार कहाँ शुरू की गई थी? पंचवर्षीय योजना कहाँ शुरू की गई थी पहली बार? चाइना में, यूएसएसआर में, भारत में या भूटान में? तो देखिए, पंचवर्षीय योजना जो शुरू की गई थी पहली बार वह यूएसएसआर में शुरू की गई थी। पहली बार फाइव ईयर प्लान, पहली बार पंचवर्षीय योजना जोसेफ स्टालिन ने, किसने? पंचवर्षीय योजना जोसेफ स्टालिन द्वारा, जोसेफ स्टालिन द्वारा, जोसेफ स्टालिन द्वारा 1928 में, 1928 में शुरू की गई। यानी पहला देश जिसने पंचवर्षीय योजना शुरू की थी वह कौन सा देश हो जाएगा? जिसने पंचवर्षीय योजना शुरू की थी वह देश कौन सा हो जाएगा? वह देश हो जाएगा यूएसएसआर। वर्तमान में इसे जाना जाता है रूस के नाम से। उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर जब सोवियत संघ का विघटन हुआ था तब के बाद में जो है यह देश रूस के नाम से जाना जा रहा है। और इसी के बाद चीन, भूटान, दक्षिण कोरिया, वियतनाम, अर्जेंटीना, रोमानिया और इथियोपिया जैसे देशों ने भी पंचवर्षीय योजना की शुरुआत की। भारत देश आजाद होता है और भारत देश जब आजाद हुआ तब भारत के अंदर 1950 में योजना आयोग शुरू किया गया, ठीक है। और 1950 में योजना आयोग जो शुरू हुआ था उसी के द्वारा भारत में भी पंचवर्षीय योजनाओं की शुरुआत की गई थी उन्नीस सौ इक्यावन में, ठीक है। तो भारत में जो यह शुरुआत हुई थी, भारत में पंचवर्षीय योजनाओं की शुरुआत, भारत में पंचवर्षीय योजना की शुरुआत शुरुआत उन्नीस सौ इक्यावन में की गई। पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब की गई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में की गई थी। उन्नीस सौ इक्यावन में की गई थी पंचवर्षीय योजनाओं की शुरुआत। Is that clear? ठीक है। और इसी कड़ी के अंदर पहली पंचवर्षीय योजना जो है वो आई थी उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन के अंदर। उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन के अंदर वह योजना देखी गई थी। Is that clear? अब देखिएगा, यह योजना जो चलाई जाती थी पंचवर्षीय योजना, योजना आयोग के द्वारा चलाई जाती थी। किसके द्वारा चलाई जाती थी? योजना आयोग के द्वारा चलाई जाती थी। और इस योजना आयोग ने, जब इस योजना आयोग को 13 अगस्त 2014 को बर्खास्त किया गया, समाप्त किया गया, तब तक 12 पंचवर्षीय योजना, 11 तो पूरी कर ली थी और 12वीं पंचवर्षीय योजना चल रही थी 2012 से लेकर 2017 वाली, ठीक है। यानी 11 तो इन्होंने पूरी कर ली थी और 12वीं पंचवर्षीय योजना चल रही थी, ठीक है। तो योजना आयोग के द्वारा 11 पंचवर्षीय योजनाएं तो शुरू कर, खत्म कर दी गई और 12वीं पंचवर्षीय योजना चली गई, चल रही थी, परंतु योजना आयोग को क्या कर दिया गया था? समाप्त कर दिया गया, ठीक है। और योजना आयोग की जगह पर वर्तमान में जो आयोग है वो कौन सा है? नीति आयोग है। कौन सा आयोग है? नीति आयोग देखने को मिल रहा है। कौन सा आयोग देखने को मिल रहा है? नीति आयोग देखने को मिल रहा है, जिसका पूरा नाम है national national institute national institute for Transforming Transforming India, National Institute for Transforming India, okay, NITI Aayog है। तो आपका तो जो सवाल पूछा गया था वो यहाँ पर हमारे को उत्तर मिल रहा है। यूएसएसआर के द्वारा पहली बार पंचवर्षीय योजना 1928 में शुरू की गई थी। गरीबी हटाओ का आह्वान, गरीबी हटाओ का आह्वान जो किया गया था वह किस पंचवर्षीय योजना में शुरू किया गया था? गरीबी हटाओ का आह्वान किस पंचवर्षीय योजना में शुरू किया गया था? चौथी पंचवर्षीय योजना, पांचवी पंचवर्षीय योजना, छठी पंचवर्षीय योजना या सातवीं पंचवर्षीय योजना? तो देखिए गरीबी हटाओ का आह्वान जो किया गया था वह पांचवी पांचवी पंचवर्षीय योजना के तहत किया गया था। किस योजना के तहत किया गया था? पांचवी पंचवर्षीय योजना के तहत किया गया था। पांचवी पंचवर्षीय योजना इंदिरा गांधी जी के काल में आई थी। किसके काल में आई थी? इंदिरा गांधी जी के काल में। इंदिरा गांधी जी के काल में पांचवी पंचवर्षीय योजना आई थी, जो 1974 से उन्नीस सौ उनसत्तर तक थी, उनासी तक थी। परंतु सरकार बदलने के साथ साथ सरकार बदल गई थी 1977 के अंदर जब आ, सरकार बदली थी और 1978 में जनता सरकार द्वारा जो है, जनता सरकार के द्वारा जो है इसे समाप्त कर दिया गया था एक साल पहले ही। ठीक है, 1978 में क्या कर दिया गया था में जनता पार्टी की सरकार ने, जनता पार्टी की सरकार ने, जनता पार्टी की सरकार ने इसे एक वर्ष पूर्व ही, एक वर्ष पूर्व ही, एक वर्ष पूर्व ही समाप्त कर दिया। ठीक है, एक वर्ष पूर्व ही समाप्त कर दिया था। Is that clear? तो एक वर्ष पूर्व ही इसको क्या कर दिया जाएगा? समाप्त कर दिया जाएगा। इसी के अंदर गरीबी हटाओ, गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था। गरीबी हटाओ का नारा केंद्र सरकार के द्वारा दिया गया था, परंतु इसे एक समय ही इसे समाप्त कर दिया गया था। ठीक है, 1979 से 80 तक, 1979 से 80 तक जो है रोलिंग योजना के रूप में भी जो है एक योजना शुरू हुई। ठीक है, क्योंकि इन्होंने जो है मूल पांच वर्षीय योजना के साथ में कुछ जोड़ा था और काफी यहाँ पर जो है राजनीतिक गतिविधियां देखी गई थी। तो हमको तो एक ही चीज देखनी है कि पांचवी पंचवर्षीय योजना को में गरीबी हटाओ का आह्वान किया गया था।
सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए, सूची एक को सुमेलित कीजिए सूची दो से। एक तरफ आपको उद्देश्य दिया गया है, दूसरी तरफ आपको पंचवर्षीय योजना का दिया गया है कि अब देखो आपको किस प्रकार से यह योजना देखनी होगी। एक तरफ तो पंचवर्षीय योजना है और उसका उद्देश्य क्या क्या रहा था, उसका उद्देश्य क्या क्या रहा था वो आपको देखना होगा। तो देखिए, पहली पंचवर्षीय योजना, पहली पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ छप्पन तक थी, ठीक है। पांचवी पंचवर्षीय योजना जो थी वह पांचवी पंचवर्षीय योजना जो थी उन्नीस सौ चौहत्तर से लेकर उन्नीस सौ अठहत्तर तक चली। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना दो हज़ार सात से दो हज़ार बारह तक थी और दो हज़ार बारह से लेकर बीच में ही ये समाप्त हो गई थी दो हज़ार चौदह के अंदर बारहवीं पंचवर्षीय योजना थी। Is that clear? ठीक है, तो ये पंचवर्षीय योजना, इसके अंदर उद्देश्य क्या क्या रहा था तो देखिएगा, पहली पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य जो था वह क्या था? तीव्रतर व अधिक समावेशी विकास। तीव्रतर व अधिक समावेशी विकास जो था वह ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था कि तीव्रतर और सबसे ज्यादा सफल परियोजना भी जो मानी गई है वह ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना भी ही मानी गई है। सबसे ज्यादा सफल जो मानी गई है वह मनमोहन सिंह जी के नेतृत्व में जो यह योजना चली थी उसको सफल माना गया। उसके बाद तीव्रतर, अधिक समावेशी और संधारणीय वृद्धि जो माना गया है वह बारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य माना गया, लेकिन इसको समय से पूर्व ही समाप्त कर दिया गया क्योंकि योजना आयोग को ही यहां पर समाप्त कर दिया गया था। द्वितीय विश्व युद्ध से उत्पन्न असंतुलन को ठीक करना, ये जो था वह कौन सी आ, विश्व आ, कौन सी योजना का आ, कौन सी योजना का उद्देश्य था? तो देख लीजिए, विश्व युद्ध 1945 के अंदर समाप्त हुआ था, जिसके बाद में जो है भारत के अंदर एक बहुत बड़ी घटना घटित हुई, भारत और पाकिस्तान का विभाजन, जिससे कृषिगत और कृषि वगैरह के अंदर जो है बहुत ज्यादा ही असंतुलनता हो गई थी। तो पहली पंचवर्षीय योजना का यही उद्देश्य रखा गया था कि पहली पंचवर्षीय योजना के तहत कहा गया था कि जो द्वितीय विश्व युद्ध और बाद में जो भारत पाकिस्तान विभाजन के कारण जितना भी असंतुलन उत्पन्न हुआ है उसको सुधारा जाए। और पांचवी पंचवर्षीय योजना के तहत बताया गया कि आत्मनिर्भरता प्राप्त करनी है हर चीज के अंदर। पहले जब हम देखें, भले अंतरिक्ष वाला मामला हो, विज्ञान वाला मामला हो, भारत को दूसरे देशों पर आश्रित रहना होता था, परंतु इस पांचवी परियोजना के अंदर कहा गया कि भारत को आत्मनिर्भर बनाना है, यानी जब हम यहां देख रहे हैं सही कूट कौन सा बन रहा है, तीन चार एक दो। सही कूट कौन सा बन रहा है, तीन चार एक दो। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे पुराना साइंटिफिक विभाग है? भारत का सबसे पुराना साइंटिफिक विभाग है जैव प्रौद्योगिकी विभाग, भारतीय सर्वेक्षण विभाग, भारतीय मौसम विभाग या डीआरडीओ। तो निम्न में से कौन सा भारत का सबसे पुराना विभाग है? तो देखिए निम्न में से भारतीय सर्वेक्षण विभाग, ठीक है, भारतीय सर्वेक्षण विभाग सबसे पुराना विभाग है जिसका नेतृत्व करने वाला भारत का सर्वेयर जनरल कहलाता है। इसकी स्थापना की गई थी कॉर्नवालिस के समय में उन सत्रह सौ तिरानवे के अंदर। कब की गई थी? सत्रह सौ तिरानवे के अंदर डब्ल्यू माथर द्वारा। सत्रह सौ तिरानवे में डब्ल्यू माथर द्वारा, डब्ल्यू माथर द्वारा, डब्ल्यू माथर द्वारा इसकी स्थापना की गई थी, स्थापना हुई, ठीक है। अगर हम जब देखें तो स्थापना कहां पर की गई थी? सलेम और बारा महल क्षेत्र में। सलेम और बारा महल क्षेत्र जो तमिलनाडु के अंदर है, ठीक है, सलेम और बारा महल क्षेत्र में इसकी स्थापना हुई। सलेम और बारा महल क्षेत्र में इसकी स्थापना हुई थी तमिलनाडु में, ठीक है, और इसकी स्थापना हो जाएगी। फिर जब हम बात कर रहे हैं मेरे मित्रों, तो इसके अध्यक्ष, इसके अध्यक्ष जो है वो सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया कहलाते हैं, सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया कहलाते हैं। तो भारतीय सर्वेक्षण विभाग इनमें से सबसे पुराना विभाग हो जाएगा। प्रमुख भारतीय भाषाओं के बोलने वाले, प्रमुख भारतीय भाषाओं के बोलने वाले कितने भाषा परिवारों से संबंधित है? तो देखिए जो भाषाएं हैं, जैसे हम भी अभी हम जब बात करें भारत के अंदर कई सारी भाषाएं बोली जाती है, सौ से ज्यादा बोलियां बोली जा रही है और बाईस भाषाओं को राजभाषा का दर्जा प्राप्त है। तो भारत के अंदर जितनी भाषाएं बोली जा रही है वह कितने भाषा परिवारों से संबंधित है? ठीक है, भाषा परिवारों से संबंधित है। तो देखिए भारतीय भाषाएं जो है वह चार भारत भाषा परिवारों से संबंधित है। Indo European, Indo European, ये परिवार है, ठीक है। फिर सिनो तिब्बतियन, सिनो तिब्बती परिवार से जुड़ी हुई है। फिर द्रविडियन लैंग्वेज भी यहाँ पर बोली जाती है, द्रविडियन लैंग्वेज भी यहाँ पर उपयोग में की जाती है। और इन मौन खमेर, मौन खमेर भाषा परिवार से भी जुड़ा हुआ है, यानी चार भाषा परिवारों से जुड़ा हुआ है। कितने भाषा परिवारों से जुड़ा हुआ है? चार भाषा परिवारों से जुड़ा हुआ हो जाएगा। तो यहां पर सही उत्तर कौन सा है? चार। तो हमने देख लिया कि भारतीय भाषाएं जो है वो कौन-कौन से परिवारों से जुड़ी हुई हैं। गांधी जी ने सत्याग्रह की शैली, गांधी जी ने सत्याग्रह की शैली जो है आरंभिक रूप से कहां पर विकसित की थी? सत्याग्रह की शैली आरंभिक रूप से कहां पर जो है इन्होंने शुरू की थी, ठीक है। तो सत्याग्रह की शैली, सत्याग्रह का मतलब होता है सत्य के लिए अड़े रहना, सत्य के लिए अड़े रहना, ठीक है। और गांधी जी ने भारत के अंदर तो सर्वप्रथम भारत में सर्वप्रथम चंपारण में शुरुआत की इसकी। भारत में सर्वप्रथम कहां पर शुरुआत की थी? चंपारण सत्याग्रह में। कहां पर की थी? चंपारण बिहार में इसकी शुरुआत की थी। परंतु आपको पूछा गया है कि सर्वप्रथम कहां पर किया इन्होंने, तो भारत में तो चंपारण में की थी 1917 में, लेकिन भारत इन्होंने सबसे पहले जो है दक्षिण अफ्रीका में, कहां पर? दक्षिण अफ्रीका। महात्मा गांधी जी जो है 1893 में दक्षिण अफ्रीका गए थे अब्दुल्ला एंड सन्स के केस की पैरवी करने के लिए। परंतु वहां पर जब इनके साथ नस्ल भेदी व्यवहार किया गया, नस्ल भेदी इनको अपमानित किया गया, तब ये बड़े कुंठित हुए और नस्ल भेदी नीति के खिलाफ जो है इन्होंने लड़ाइयां लड़ी। और इसी लड़ाई के अंदर दक्षिण अफ्रीका में ही इन्होंने पहली बार सत्याग्रह का उपयोग किया। इन्होंने क्या किया? पहली बार सत्याग्रह का उपयोग किया और दक्षिण अफ्रीका में ही इन्होंने सत्याग्रह का उपयोग किया। भारत आए और भारत में पहली बार कहां पर? भारत में पहली बार चंपारण बिहार के अंदर, चंपारण बिहार के अंदर इन्होंने क्या किया था? सत्याग्रह का उपयोग किया था। गांधी जी के दांडी मार्च के समय, गांधी जी का दांडी मार्च जो हुआ था और दांडी मार्च के बाद में ही, दांडी मार्च जो 12 मार्च से शुरू हुआ था और 6 अप्रैल तक रहा था, 12 मार्च से 6 अप्रैल के मध्य रहा था 1931 में, ठीक है। कब आया था? 1931 में, मार्च 1931 में, सॉरी 1930, सॉरी ठीक है, मार्च 1930। ओके, तो यहां पर जब हम देख रहे हैं 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने दांडी मार्च शुरू किया था और वहां से 240 मील दूर, अहमदाबाद से 240 मील दूर दांडी नामक स्थान पर ये गए और इन्होंने नमक कानून तोड़ा था। ठीक है, और यहीं से दांडी मार्च के बाद ही सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई और जिस वक्त भारत में सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ था, भारत का वायसराय जो था, भारत का वायसराय जो था वो था लॉर्ड इरविन। वह कौन था? लॉर्ड इरविन था। भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड इरविन था। और लॉर्ड इरविन ने ही बाद में गांधी इरविन समझौता किया, जिसके तहत गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित कर दिया। ठीक है, और कई सारे नमक कानून इत्यादि अंग्रेजों ने हटा दिए और गांधी जी जो थे वो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए कहाँ चले जाएंगे? वो चले जाएंगे इंग्लैंड। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए कहाँ चले जाएंगे? इंग्लैंड चले जाएंगे। Is that clear? Okay, तो सही उत्तर कौन सा होगा? Lord Irwin. निम्नलिखित में से कौन सी एक अमेरिकी समाचार पत्रिका गांधी जी के दांडी मार्च के बारे में, देखिए दांडी मार्च कब हुआ था? 1930 में हुआ था। कब हुआ था? 1930 में हुआ था। 12 मार्च 1930 से लेकर 6 अप्रैल 1930 तक जो है ये दांडी मार्च चला था। किंतु एक सप्ताह के भीतर ही अमेरि गांधी जी के दांडी मार्च के बार आरंभ में बहुत संशयात्मक थे, किंतु एक सप्ताह के भीतर ही उसने अपनी राय पूरी तरीके से बदल दी और एक महात्मा और राजनेता के रूप में गांधी जी का अभिवादन किया। तो देखिए कौन सी, आ, पहले हम उत्तर देख लेते हैं, Saturday Evening Post, Reader's Digest, Times या लाइफ। तो देखिए टाइम्स का एक अमेरिकी पत्रकार भी था वेब मिलर। क्या नाम था? वेब मिलर यहीं पर था। इसमें आपको सुनना होगा, भली भांति प्रकार से सुनना। देखिए देश के अंदर शुरू करना था सविनय अवज्ञा आंदोलन। कांग्रेस का जो लाहौर अधिवेशन हुआ था 1929 लास्ट के अंदर, दिसंबर 1929 में जो कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन हुआ उसके अंदर यही कहा गया था कि कांग्रेस जो है वह प्रथम गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लेगी और गांधी जी के नेतृत्व में सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया जाएगा।
ठीक है, और जब गांधी जी के पास में कांग्रेस के नेता गए और सविनय अवज्ञा आंदोलन की बात कही तो गांधी जी ने कहा कि अगर इस आंदोलन को प्रभावी बनाना है तो कोई पहले एक कोई मार्च करना होगा या एक ऐसी कोई घटना करनी होगी जिससे भारतीयों को इससे जोड़ा जाए। और उन्होंने घोषणा की कि अब उनके जो साबरमती आश्रम, साबरमती आश्रम अहमदाबाद से 240 किलोमीटर दूर था दांडी, जो समुद्री तटीय इलाका था अरब सागर के तट पर। और उस वक्त देखा जा रहा था कि नमक जो है, नमक बनाने पर अंग्रेजों का एकाधिकार था, कोई भी भारतीय नमक नहीं बना सकता था। तब गांधी जी ने कहा कि मैं पैदल जाऊंगा, जनता को जोड़ता जोड़ता जाऊंगा अपने 78 अनुयायियों के साथ। वह वहां से निकलते हैं, 78 अनुयायियों के साथ वहां से वो निकलते हैं। तो शुरुआत के अंदर अमेरिकी पत्र, पत्रिका टाइम्स ने कहा कि ये बहुत संशयात्मक है, ये क्या कर रहे हैं मिस्टर गांधी। लेकिन जब वो वहां से निकले, अपने मार्च में निकले, तो जहां जहां से निकलते गए लोग इनके साथ जुड़ते गए। इस क-, के बारे में एक कथन भी कहा जाता है, मैं तो अकेला नहीं निकला था जानिबे मंजिल की तरफ, आदमी से आदमी जुड़ता गया, कारवां बनता गया। तो जैसे ही ये मार्च शुरू हुआ, 10 दिन के भीतर भीतर अमेरिकी पत्रिका ने कहा कि इतनी भीड़, इतनी भीड़। तो उस अमेरिकी पत्रकार वेब मिलर ने कहा कि मैं शुरुआत में सोच रहा था, मैं संशयात्मक था, I was quite confused कि गांधी जी ये दांडी मार्च कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, लेकिन जिस हिसाब से इन्होंने ये दांडी मार्च किया है, महात्मा गांधी एक महात्मा है, मोहनदास करमचंद गांधी एक महात्मा है, बहुत बड़े राजनेता के रूप में इन्होंने मान लिया था। तो कौन सा यहां पर सही उत्तर हो जाएगा? टाइम। और इसका जो पत्रकार है वो कौन हो जाएगा? वेब मिलर। निम्नलिखित में से किस वर्ष में, निम्नलिखित में से किस वर्ष में इंग्लैंड में यात्री ट्रेन का शुरुआत किया गया? इंग्लैंड में यात्री ट्रेन शुरू की गई, ठीक है, यात्री ट्रेन। तो देखिए भारत के अंदर तो 1853 में हुई थी और इंग्लैंड के अंदर जो यात्री ट्रेन शुरू हुई थी 1825 में हुई थी, स्टॉकटन और डार्लिंगटन के मध्य, स्कॉटटन से डार्लिंगटन के मध्य, ठीक है। भारत के अंदर अगर आपको पूछा जाए तो भारत के अंदर यात्री ट्रेन शुरू हुई थी 16 अप्रैल 1853 को, 1853 को मुंबई से ठाणे के मध्य, मुंबई से ठाणे के मध्य हुई थी, मुंबई से ठाणे के मध्य हुई थी। 3 लोकोमोटिव इंजन थे, साहिब सिंध और सुल्तान, साहिब, सिंध और सुल्तान, इसके तीन वो लोकोमोटिव इंजन थे, साथ ही तेरह डिब्बे थे, साथ ही क्या थे, तेरह डिब्बे लगे हुए थे। संयुक्त राष्ट्र संघ के इक्यावन सदस्यों द्वारा, मूल सदस्यों द्वारा 1945 में संयुक्त राष्ट्र चार्टर, संयुक्त राष्ट्र चार्टर कहां पर हस्ताक्षरित किया गया था? तो देखिए 26 जून 1945 को, 26 जून 1945 को जो संयुक्त राष्ट्र संघ के इक्यावन मूल सदस्य जो थे उन्होंने कहां पर अपना चार्टर हस्ताक्षरित किया था? तो देखिएगा 26 जून 1945 को इन्होंने अपना चार्टर सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन में, कहां पर? सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन में आयोजित जो सम्मेलन हुआ था वहां पर इन्होंने चार्टर हस्ताक्षरित किया। ठीक है, हस्ताक्षर हुए थे 26 जून 1945 को और इसे लागू किया गया था 24 अक्टूबर 1945 से यह चार्टर लागू हुआ था। ठीक है, और इसी के तहत, इस चार्टर के तहत ही संयुक्त रा, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई थी। तो सही उत्तर यहां पर कौन सा हो जाएगा? सैन फ्रांसिस्को, सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन के द्वारा। ओके, और इसको लागू कब किया गया था? 24 अक्टूबर 1945 को। बंगाल में ग्रामीण समाज, रूरल सोसाइटी के लिए, बंगाल के अंदर ग्रामीण समाज रूरल सोसाइटी के लिए चिर स्थायी बंदोबस्त, चिर स्थायी बंदोबस्त जो परमानेंट सेटलमेंट का परिणाम क्या हुआ था, परमानेंट सेटलमेंट का परिणाम क्या रहा था, ये आपसे पूछा गया है। ठीक है ना। तो देखिए बंगाल के अंदर जो है स्थायी बंदोबस्त लाया गया था, स्थायी बंदोबस्त लाया गया था और स्थायी बंदोबस्त जो थी कर प्राप्त करने की एक विधि थी। ठीक है, इसका क्या प्रभाव पड़ा? ब्रिटिशियों, ब्रिटिश योमन, ब्रिटिश योमन किसानों की तरह ही कृषि की, कृषि को उन्नत करने के लिए जमींदारों ने पूंजी लगाई और उद्यम किया। The zamindar invested capital and enterprise to improve agriculture along line of British yeoman farmers. क्या जमींदारों ने वहां पर इन्वेस्टमेंट किया? नहीं किया था। यह कथन नहीं पड़ा। धनी किसानों के एक समूह ने, धनी किसानों के एक समूह जिन्हें जोतेदार कहा जाता था, उन्हें क्या कहा जाता था? जोतेदार कहा जाता था। और उन्होंने अपनी स्थिति मजबूत बना ली थी, ठीक है, और गरीब कृषकों का अधिग्रहण कर लिया था। तो यह कथन बिल्कुल सही है, यह कथन बिल्कुल सही है। जोतेदारों ने क्या किया था? जोतेदारों को ही आ, बड़े क्षेत्रों को और धन उधार के मामलों पर अपने धन के आधार पर समृद्ध लोगों ने ही क्या किया था, अपनी स्थिति को मजबूत बना ली थी, क्योंकि इन्हें अंग्रेजों के द्वारा एडवाइजर और बार गार्ड के रूप में जो है शेयर क्रॉपर के माध्यम से क्या किया जाता था, आगे बढ़ाया जाता था, ठीक है। तो जोतेदार वर्ग का उदय हुआ था। यहां पर किसका उदय हुआ था? जोत। जोत किसे कहा जाता है? जोत कहा जाता है खेत को, और जिसका स्वयं का खेत होगा उसे जोतेदार कहा गया। और इन्होंने अपनी स्थिति मजबूत बना ली और जो गरीब कृषक थे, कर से जो थे, उनको इन्होंने जो है नीचे दबाने का कार्य किया था। तो सही उत्तर है बी। हालांकि देखो और भी बात करते हैं कि क्या रैयत निश्चित राजस्व लगाने के परिणाम स्वरूप ये हुए। अरे भैया, रैयत जो किसान थे वो समृद्ध कहां से होंगे, क्योंकि एडवाइजर या बार गार्ड के रूप में तो जोतेदारों को ही वहां पर क्या किया गया था, धनी किसानों को ही लाया गया था। तो ये कथन भी सही नहीं होगा। जमींदारों पर निरीक्षणात्मक नियंत्रण के लिए कंपनी द्वारा आरंभ की गई कलेक्ट्री की प्रणाली लोकप्रिय होने से सफल हो गई, असफल हो गई थी, नहीं, यह सफल हो गई थी, ठीक है। तो यह कथन भी क्या हो जाएगा, गलत होगा। अगला प्रश्न, राजमहल क्षेत्र में, राजमहल क्षेत्र में दामिन ई कोह क्या है? दामिन ई कोह क्या है? दामिन ई को क्या है? In what was the Damin Ikoh in Rajmahal area? भूमि का एक विशाल क्षेत्र का, भूमि का एक विशाल, ये राजमहल क्षेत्र झारखंड और छत्तीसगढ़ वाले जो क्षेत्र है वहां पर देखे जा रहे हैं, जहां पर संथाल ज्यादा रहते हैं। कौन रहते हैं? संथाल। तो देखिए राजमहल क्षेत्र में दामिनी को क्या था, भूमि का एक विशाल क्षेत्र जिसका सीमांकन किया गया था, जिसे संथालों की भावी भूमि घोषित किया गया, ठीक है, जिसे क्या किया गया था, संथालों की भावी भूमि घोषित किया गया था, ठीक है, कि संथालों को इस क्षेत्र में रहना है, हल कृषि का अभ्यास करना है और बसे हुए अपने आप को बसे हुए कृषिविद बनाना है। तो बिल्कुल यह कथन एकदम सही है, यह कथन एकदम सही है, जिसके तहत संथालों की संथालों की जो है संथालों की भविष्य की भूमि के बारे में बताया गया था। पहाड़ियों के लिए नहीं था, ब्रिटिश इलाका जो उनके सैन्य शिविर के लिए नहीं था, निर्धारित किए गए किसानों को स्थापित किए गई भूमि नहीं थी। यह राजमहल जो क्षेत्र है किससे जुड़ा हुआ था? संथाल जाति से जुड़ा हुआ था। किससे जुड़ा हुआ था? संथाल जाति से जुड़ा हुआ था। अठारह सौ सत्तावन चमक उठी सन सत्तावन में वो तलवार पुरानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? यह राजाओं, नवाबों और तालुकदारों द्वारा तालुकदारों द्वारा सावधानी पूर्वक व्यवस्थित और नियोजित किया गया विद्रोह था। अरे not, it was a revolt carefully organized and planned by the rajas, nawabs and talukdar. नहीं, बिल्कुल व्यवस्थित नहीं था, बिल्कुल व्यवस्थित नहीं था। ठीक है, बिल्कुल जो है व्यवस्थित नहीं था। ठीक है, यह बिल्कुल व्यवस्थित नहीं था। ठीक है, इस विद्रोह के आरंभ होने और फैलने में अफवाहों और भविष्यवाणियों की अफवाहों और भविष्यवाणियों की कोई भूमिका नहीं थी, यह कथन भी गलत है। ठीक है, बिल्कुल इस कथन को आरंभ होने में तो अफवाहों की बहुत ज्यादा क्या थी, भविष्यवाणियां थी। भविष्यवाणियां और अफवाहें जो थी वो बहुत ज़्यादा इन्होंने क्या किया था कि फैलाया गया था इनके द्वारा। इसी वजह से अठारह सत्तावन की क्रांति, जैसे एक अफवाह ये फैला दी गई थी कि आटे के अंदर चर्बी मिला दी गई है, आटे के अंदर चर्बी मिला दी गई है। ठीक है, अत्यधिक अफवाहें जब फैलाई गई थी जिससे भी यह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति फैली थी। ठीक है, तो अफवाहों का और भविष्यवाणियों का उसके अंदर रोल था। अठारह सौ सत्तावन में विद्रोही घोषणाओं द्वारा विद्रोही घोषणाओं द्वारा आबादी के सभी वर्गों से जाति और पंथ, धर्म मत पर ध्यान दिए बिना बारंबार अपील की गई थी। ठीक है, बारंबार अपील की गई थी, बिल्कुल सही बात है। अठारह सौ सत्तावन के अंदर विद्रोहियों ने क्या किया था, बार बार सभी जातियों और से एकता की अपील की, चाहे उसकी जाति कोई भी हो, नस्ल कोई भी हो। ठीक है, कई घोषणाएं मुस्लिम राजाओं द्वारा या उनके नाम से जारी की गई और यहां तक कि हिंदुओं की भावनाओं को संबोधित करने पर भी ध्यान दिया गया।
ठीक है, और विद्रोह को युद्ध के रूप में देखा गया था जिसमें हिंदू और मुसलमानों को समान रूप से जगह दी गई थी और उन्हें अपने खोए हुए सम्मान को प्राप्त करने के लिए प्रेरित किया गया था। ठीक है, और कई सारे इश्तिहार ऐसे किए गए थे जिसमें हिंदू मुस्लिम एकता को चिन्हित किया गया था। विद्रोही जो थे वह शांति और एकता की दुनिया को बहाल करना चाहते थे। तो यह कथन जो है वो बिल्कुल सही है। सभी जाति वर्ग के लोगों से क्या की गई थी, बारंबार अपील की गई थी कि वह धर्म जाति देखे बिना ही जो है इसमें जुट जाए। विद्रोहियों पर तेजी और आसानी से नियंत्रण कर पाने में ब्रिटिश सफल रहे। तो देखिए, हम यहां पर मानते हैं, हम यहां पर मानते हैं कि विद्रोहियों का दमन कर दिया गया, विद्रोहियों का दमन कर दिया गया, परंतु विद्रोहियों का दमन किया गया, परंतु एकदम तेजी से नहीं, तेजी से और आसानी से नहीं किया गया, कई साल, दो तीन साल लग गए। जैसे हम आउवा की बात कर लें, फैजाबाद की बात कर लें, इलाहाबाद की बात कर लें, झांसी की बात कर लें, झांसी में भी एक साल लगा। ठीक है, तो यहाँ पर जब हम देखते हैं तो एकदम तेजी के साथ नहीं, इन्होंने रुक रुक कर, रुक कर, रुक कर अलग अलग जगहों पर इन्होंने दमन का कार्य किया था। तो यह कथन भी गलत हो जाएगा। सही कथन कौन सा है? सी। निम्नलिखित में से कौन सा एक पंचशील का सिद्धांत नहीं है? तो देखिए, पंचशील का सिद्धांत जो दिया गया था, जवाहरलाल नेहरू ने अपनी धार्मिक वैदिक साहित्यों के आधार पर पंचशील का सिद्धांत दिया था, जिसके अंतर्गत इन्होंने क्या कहा, एक दूसरे की, एक दूसरे की क्षेत्रीय अखंडता, एक दूसरे की क्षेत्रीय अखंडता का, एक दूसरे की क्षेत्रीय अखंडता का पारस्परिक सम्मान किया जाए, पारस्परिक सम्मान किया जाए। ठीक है, शांतिपूर्वक सह अस्तित्व रखा जाए, शांतिपूर्वक सह अस्तित्व रखा जाए, शांतिपूर्वक सह अस्तित्व रखा जाए। ठीक है, आंतरिक मामलों में कोई भी एक दूसरे के हस्तक्षेप नहीं करेगा, आंतरिक मामलों में, आंतरिक मामलों में अहस्तक्षेप, आंतरिक मामलों में अहस्तक्षेप होगा। ठीक है, पारस्परिक, पारस्परिक गैर आक्रामकता होगी, गैर आक्रामकता होगी, पारस्परिक गैर आक्रामकता होगी। और साथ ही साथ पंचशील का सिद्धांत था समानता और पारस्परिक लाभ दिया जाएगा, समानता और पारस्परिक लाभ। ठीक है, अब आप खुद देख सकते हो कि इसमें से कौन सा कथन इसमें शामिल नहीं है। तो देखिए, परमाणु प्रतिरोध की कोई बात नहीं कही गई थी, परमाणु प्रतिरोध की कोई बात नहीं की गई थी, न्यूक्लियर डिटरेंस की बात नहीं की गई थी। ठीक है, न्यूक्लियर डिटरेंस की बात नहीं की गई थी। और इस पर उनतीस अप्रैल उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ चौपन को, कब? उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ चौपन को जो है यहाँ पर साइन किए गए थे, भारत और चीन के मध्य भी यहाँ पर साइन हुए थे। ठीक है, भारत व चीन के मध्य, भारत व चीन के मध्य साइन किए गए थे। निम्नलिखित में से किसने 1904 में क्रांतिकारियों की एक गुप्त सोसाइटी अभिनव भारत स्थापित की थी? खुदीराम बोस, श्यामजी कृष्ण वर्मा, हरदयाल जी या बीडी सावरकर, वीडी सावरकर। तो देखिए 1899 में वीर सावरकर द्वारा, किसके द्वारा? वीर सावरकर द्वारा, वीर सावरकर द्वारा मित्र मेला संगठन स्थापित किया गया था। कौन सा संगठन स्थापित किया गया था? मित्र मेला संगठन स्थापित किया गया था पुणे में। कहां पर? पुणे में स्थापित किया गया। और यही चलकर, यही चलकर जब हम बात कर रहे हैं 1904 में यही संगठन क्या कहलाया? अभिनव भारत कहलाया। यही संगठन क्या कहलाएगा? अभिनव भारत कहलाएगा। तो सही उत्तर कौन सा हो गया? हरदयाल जी गदर पार्टी से संबंधित है। श्यामजी कृष्ण वर्मा ने लंदन के अंदर जो है अपनी संस्था स्थापित की थी, एक इंडिया हाउसेज नाम से एक इंडिया हॉस्टल इन्होंने शुरू किया था। खुदीराम बोस जी जो थे वो भी जुड़े हुए थे क्रांतिकारी गतिविधियों से। एक सिद्धांत की स्वतंत्र भारत के लिए संविधान को तैयार करना मुख्यतः, यद्यपि अकेले नहीं, भारतीयों की जिम्मेवारी होनी चाहिए, भारतीयों की जिम्मेवारी होनी चाहिए, यह किसने स्वीकार किया था? ठीक है, भारतीय संविधान को तैयार करने का जो किया था वह किसने स्वीकार किया था?
ठीक है, भारत सरकार अधिनियम के द्वारा, वायसराय लिनलिथगो का अगस्त प्रस्ताव, क्रिप्स प्रस्ताव या कैबिनेट मिशन। तो देखिएगा, पहली बार भारतीय संविधान के लिए संविधान तैयार को करना जो है वो भारतीयों की जिम्मेवारी होनी चाहिए। वह किसके द्वारा? 1940 में, 1940 में तत्कालीन वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो, किसके द्वारा? 1940 में तत्कालीन वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो द्वारा अगस्त प्रस्ताव दिया गया था। कौन सा प्रस्ताव दिया गया था? अगस्त प्रस्ताव दिया गया था। और पहली बार इसमें यही स्वीकार किया गया कि भारत का संविधान, भारतीय संविधान बनाने में जो सबसे बड़ी भूमिका किसी अकेले भारतीय की नहीं, फिर भी सभी भारतीयों की उसमें संविधान बनाने की भूमिका होनी चाहिए। तो सही उत्तर कौन सा होगा? 1940 में दिया गया लिनलिथगो का प्रस्ताव, जिसके अंतर्गत इन्होंने यही कहा था कि द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीय लोग अंग्रेजों का साथ दें और युद्ध के बाद में एक सलाहकार युद्ध परिषद का गठन होगा और भारतीय निकाय की, युद्ध के बाद में भारतीय निकाय की स्थापना भारत के लिए एक संविधान बनाने के लिए किया जाएगा और बिना किसी देरी के वायसराय परिषद का विस्तार किया जाएगा। और वो जो अल्पसंख्यकों को भी एक आश्वासन दिया गया था कि सरकार किसी भी प्रणाली की शक्ति को हस्तांतरित नहीं करेगी, यानी उन्हें भी पूरा खुश रखने की कोशिश की। परंतु महात्मा गांधी जी ने इस प्रस्ताव को, महात्मा गांधी जी ने इस प्रस्ताव को या पूरी कांग्रेस ने इस प्रस्ताव को जो है दरवाजे में जंग लगी हुई कील कहकर, जंग, दरवाजे में जंग लगी हुई कील कहकर इस प्रस्ताव को जो है मना कर दिया गया, अस्वीकार कर दिया गया। साथ ही साथ मुस्लिम लीग ने भी पाकिस्तान निर्माण के मांग पर जो है अगस्त प्रस्ताव को क्या कर दिया था, खारिज कर दिया था। परंतु हमारा तो उत्तर यहां पर मिल रहा है कि पहली बार इसी प्रस्ताव में माना गया था कि भारतीय संविधान बनाने में भारतीयों की महत्वपूर्ण भूमिका होनी चाहिए। भारत के संविधान 79 के अकॉर्डिंग, 79 के अकॉर्डिंग किन्हें भारत की संसद के एक भाग के रूप में, 79 के अकॉर्डिंग किसे भारत के संसद के एक भाग के रूप में वर्णित किया गया है। तो देखिए अनुच्छेद 79 क्या कहता है, ठीक है, 79 क्या कहता है कि देश की एक संसद होगी, देश की एक संसद होगी जिसका निर्माण देश की एक संसद होगी, जिसका निर्माण जिसका निर्माण लोकसभा, जिसका निर्माण लोकसभा, राज्यसभा, लोकसभा, राज्यसभा व लोकसभा, राज्यसभा व राष्ट्रपति मिलकर करेंगे, राष्ट्रपति मिलकर करेंगे, ठीक है, राष्ट्रपति मिलकर करेंगे। यानी तीन अंग, लोकसभा भी है, राज्यसभा भी है, राष्ट्रपति भी है। लोकसभा भी है, राज्यसभा भी है और राष्ट्रपति भी है। अंग है तीन, अंग कितने हैं? तीन है, और इसके हाउसेज जो है, सदन जो है वो है दो। सदन के अंदर लोकसभा होगी इसके हाउसेज के अंदर और राज्यसभा होगी, लेकिन अंग जो है उसमें राष्ट्रपति भी शामिल होगा। अंग या भाग एक ही बात हो सकती है। Is that clear? ठीक है, तो ये बात यहाँ पर हो जाएगी। निम्नलिखित में से कौन सा नीति निदेशक सिद्धांत संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 के तहत जोड़ा गया? तो देखिए, नीति निर्देशक तत्व जो है वो संविधान के भाग चार में अनुच्छेद नंबर 36 से इक्यावन तक है, 36 से इक्यावन तक है। निम्न में से कौन सा तत्व नीति निर्देशक तत्व के तहत बयालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत जोड़ा गया था? राज्य में आय में असमानता को कम करेगा, राज्य जो है आय में असमानता को कम करेगा। समान न्याय व मुफ्त कानूनी सहायता, समान न्याय व मुफ्त कानूनी सहायता की यहाँ पर बात कही गई। सरकार सहकारी सोसाइटी का संवर्धन, तो देखिए सहकारी सोसाइटी का संवर्धन तो 2011 के अंदर अभी जोड़ा गया है। और शुरुआती बाल्यावस्था में देखभाल का प्रावधान जो है, यह जब हम बात कर रहे हैं तो भारतीय संविधान के नीति निर्देशक तत्वों में, भारतीय संविधान के नीति निर्देशक तत्वों के अंदर समान न्याय व मुफ्त कानूनी सहायता अनुच्छेद उनचालीस ए के तहत, अनुच्छेद उनचालीस ए के तहत जोड़ा गया था, अनुच्छेद उनचालीस ए के तहत जोड़ा गया था। ठीक है, देखो बच्चों के देखभाल का प्रावधान तो ऑलरेडी था, बच्चों के ऑलरेडी था। फिर देखिए इसके तहत बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत ही जो है उद्योगों में प्रबंध व श्रमिकों की भागीदारी को सुनिश्चित करने के लिए तैंतालीस ए जोड़ा गया था। पर्यावरण की रक्षा, पर्यावरण की रक्षा और सुधार और जंगलों को, जंगलों की रक्षा और वन्य जीवों की रक्षा 48 ए में जोड़ा गया था। लेकिन इनमें से जो है बी सही उत्तर होगा। इनमें से क्या होगा? बी सही उत्तर होगा। उनचालीस ए के अंदर, किसमें? अनुच्छेद उनचालीस ए के अंदर कहा गया था कि उनचालीस ए के अंदर कहा गया था कि सभी व्यक्तियों को समान तो न्याय दिया जाएगा और कोई गरीब है तो उसे निशुल्क विधिक सहायता, उसे निशुल्क लीगल एड दिलवाया जाएगा। दो या दो से अधिक राज्यों के लिए सार्व उच्च न्यायालय की स्थापना किसके द्वारा की जा सकती है? जो अ कॉमन हाई कोर्ट, दो या दो से अधिक राज्यों के लिए भी क्या कॉमन हाई कोर्ट हो सकता है? हाँ बिल्कुल। देखिए अगर कोई छोटा क्षेत्र है, कोई छोटा क्षेत्र है तो उसके लिए जो है कॉमन हाई कोर्ट किया जा सकता है। Is that clear? ठीक है, तो देखिए कौन कर सकता है, तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 231 के तहत, 231 के तहत दो या अधिक राज्यों हेतु, दो या अधिक राज्यों हेतु एक सार्व, एक सार्व हाईकोर्ट की, हाईकोर्ट की स्थापना कौन कर सकता है? संसद द्वारा पारित कानून के द्वारा की जा सकती है। ठीक है, संसद अगर एक कानून पारित कर देगी तो उसके द्वारा की जा सकती है। देखिए हाईकोर्ट का उल्लेख जो किया गया है 217 में किया गया है और वर्तमान में भारत में कुल 25 हाईकोर्ट है। भारत में कुल कितने हाईकोर्ट है? 25 हाईकोर्ट है। तब आप खुद ही देख सकते हो जहां पर राज्य 28 है और हाईकोर्ट 25 है, तो दो या दो से अधिक के लिए एक सार्व हाईकोर्ट हो सकता है और इसे जो है कौन स्थापित कर सकता है? संसद एक कानून द्वारा स्थापित कर सकता है। 1928 में कांग्रेसी नेताओं की एक समिति ने भारत के लिए एक संविधान का मसौदा तैयार किया था। इस समिति की अध्यक्षता किसने की थी? 1928 के अंदर जिससे एक संविधान का मसौदा तैयार हुआ था, संविधान का मसौदा तैयार हुआ था, इस समिति की अध्यक्षता किसने की थी? संविधान का एक मसौदा तैयार हुआ जिसे ब्लूप्रिंट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है। ब्लूप्रिंट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है, ठीक है। इसके अध्यक्ष कौन थे? महात्मा गांधी जी थे। महात्मा गांधी जी ने कभी कोई पद धारण किया ही नहीं। तेज बहादुर सप्रू थे? नहीं। मोतीलाल नेहरू थे। देखिए ये जो मसौदा था ना, इसे नेहरू रिपोर्ट भी कहा जाता है, नेहरू रिपोर्ट कहा जाता है। बात है 1927 की। भारतीय लोग संविधान की मांग कर रहे थे, तब तत्कालीन भारत सचिव लॉर्ड बर्कनहेड ने पूरे भारतीयों को चुनौती देते हुए कहा कि तुम कोई ऐसा संविधान बनाकर बता दो, एक कोई संविधान का ऐसा मसौदा बनाकर बता दो जो सभी वर्ग के और सभी दलों के लोगों को मान्य हो। इस चुनौती को स्वीकार करते हुए मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में नेहरू रिपोर्ट तैयार की गई, जिसके सचिव जवाहरलाल नेहरू थे। ओके, सचिव थे जवाहरलाल नेहरू, अध्यक्ष कौन थे? मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू के पिता मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू के पिता जो थे वह इसके अध्यक्ष थे। तो सही उत्तर कौन है? मोतीलाल नेहरू। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? कौन सा कथन सही है? प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना की शुरुआत 2015-16 के दौरान की गई थी। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का उद्देश्य है कि खेतों तक जल को भौतिक जल दिया जाए, भौतिक पहुंच को बढ़ाया जाए, खेतों तक पहुंचा दिया जाए जल को, ठीक है। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का एक प्रमुख उद्देश्य क्या है कि खेल खेत स्तर पर सिंचाई में निवेशों के अभिसरण को प्राप्त करना, ठीक है। इन्वेस्टमेंट जो है, कन्वर्जेंस जो है, उससे प्राप्त करना, निवेशों को, ज्यादा से ज्यादा निवेशों को प्राप्त करना है। तो देखिए 2015 के अंदर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना शुरू की गई थी, जिसके अंदर केंद्र और राज्य का पचहत्तर अनुपात पच्चीस रेशियो रहता है। कितना रेशियो रहता है? पचहत्तर पच्चीस का रेशियो रहता है। और इसका यही उद्देश्य है कि खेतों तक भौतिक जल को पहुंच को बढ़ावा देना है और इन्वेस्टमेंट बढ़ाना है। ये भी कथन सही है, ये भी सही है और ये भी सही है, ठीक है। तीनों कथन यहां पर सही हो जाएंगे। जयपाल सिंह जी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? जयपाल सिंह जी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है?
वे संविधान सभा के सदस्य थे, वे संविधान सभा के सदस्य थे जयपाल सिंह जी मुंडा। उन्होंने आदिवासी महासभा की स्थापना की थी, ठीक है, उन्होंने आदिवासी महासभा की स्थापना की थी। यह भारतीय पहली भारतीय राष्ट्रीय हॉकी टीम के कप्तान थे, ठीक है, पहली भारतीय हॉकी टीम के कप्तान थे। या इन्होंने छत्तीसगढ़ के लिए एक अलग राज्य का, छत्तीसगढ़ के लिए एक अलग राज्य का अभियान चलाया था, ठीक है। इन्होंने क्या छत्तीसगढ़ के राज्य के लिए अलग से जो है राज्य का अभियान चलाया था। तो देखिए यहां पर जयपाल सिंह जी मुंडा, जयपाल सिंह जी मुंडा एक बहुआयामी आदिवासी नेता थे, बहुआयामी आदिवासी नेता थे और इन्होंने छत्तीसगढ़ के लिए, छत्तीसगढ़ के लिए जो है, छत्तीसगढ़ के लिए इन्होंने अलग राज्य का अभियान चलाया था। इन्होंने क्या किया था, छत्तीसगढ़ के लिए अलग से राज्य का अभियान चलाया गया था, जो बाद में जाकर कंप्लीट हुआ। इनका जन्म वर्तमान के अंदर झारखंड के अंदर हुआ था। इनका जन्म जो हुआ था वर्तमान झारखंड के अंदर हुआ था। 1903 से लेकर 1903 से लेकर 1970 तक यह जीवित रहे थे। 1928 में, हालांकि 1928 के अंदर हॉकी की टीम की कप्तानी की है, हॉकी टीम की कप्तानी की है, लेकिन पहली भारतीय हॉकी टीम के कप्तान नहीं थे। कुपोषण के संबंध में टिक्की मौसी क्या है? टिक्की मौसी क्या है? कुपोषण के संबंध में टिक्की मौसी क्या है? विशेष रूप से पैक की गई एक खाद्य वस्तु है, एक शुभंकर है, एक स्कीम का नाम है या स्वास्थ्य सेवाओं को दिया जाने वाला नाम है। तो देखिए टिक्की मौसी, टिक्की मौसी एक शुभंकर है। ओडिशा सरकार के द्वारा, ओडिशा सरकार के द्वारा जो है एक आ, परियोजना शुरू की जा रही है और उसका जो शुभंकर रखा गया है, मस्केट रखा गया है ओडिशा सरकार के द्वारा, ठीक है। जो एक योजना शुरू की गई है उसका शुभंकर जो माना गया है वह टिक्की मौसी। टिक्की मौसी का नाम क्या होता है? का मतलब है एक दूसरी माँ, ठीक है, दूसरी माँ। और ये दूसरी माँ की तरह ही बच्चों को पोषण के कार्य में कार्य करेगी, ठीक है। यहाँ पर भारत सरकार भी है, यूनिसेफ के द्वारा भी यह योजना चलाई जा रही है।
विश्व पर्यटन दिवस 2019 की, विश्व पर्यटन दिवस 2019 की जो विषय वस्तु थी, जो थीम थी, वह क्या थी? विषय वस्तु की थीम क्या थी 2019 की? टिकाऊ पर्यटन, पर्यटन और डिजिटल रूपांतरण, ओके, पर्यटन जलवायु परिवर्तन की चुनौती की प्रतिक्रिया या पर्यटन और नौकरियां। तो देखिए, जब हम बात करते हैं कि जो विश्व पर्यटन दिवस 2019 की विषय वस्तु थी वो इनमें से थी पर्यटन और नौकरियां। करंट अफेयर का सवाल पूछा गया था, करंट अफेयर का सवाल, तो सभी के लिए एक बेहतर भविष्य, इसके तहत इसके तहत जो United Nation World Tourism Organization है, ठीक है, उसके अनुसार बताया गया था कि पर्यटन भी जो एक बहुत बड़ा क्षेत्र है जिसमें भी असीम जिसमें भी असीम रूप से क्या है, जिसमें भी असीम रूप से कई प्रकार की हमें विकल्प मिल सकते हैं, तो इसमें भी नौकरियां देखी जा सकती है और एक बेहतर भविष्य के लिए कार्य किया जा सकता है। निम्नलिखित में से किस देश ने सैन्य थल सेना T S E N T R 2019 का आयोजन किया था? ठीक है, थल सेना अभ्यास T S E N R का आयोजन किया था। रूस, चाइना, कजाकिस्तान या किर्गिस्तान? तो देखिए निम्न में से रशिया ने T S E N T R 2019 का सितंबर 2019 में, सितंबर 2019 में ओरेनबर्ग, ओरेनबर्ग रशिया में, ओरेनबर्ग रूस में जो है इसका आयोजन किया गया था। डोंगुज, डोंगुज, डोंगुज प्रशिक्षण रेंज के अंदर। और देखिए इसके अंदर रूस के अलावा चीन, भारत, कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान, पाकिस्तान और उज्बेकिस्तान की थल सेनाओं ने जो है विभिन्न देशों की थल सेनाओं ने इसमें भाग लिया था। विभिन्न देशों की थल सेना ने भाग लिया था, विभिन्न देशों की थल सेना ने भाग लिया।
नसीम अल बहर, नसीम अल बहर एक द्विपक्षीय, एक द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास है। नसीम अल बहर एक द्विपक्षीय, टू पार्टी, दो पक्ष ही होंगे, नौसैनिक अभ्यास है। यह किन भारत के अलावा किस देश के बीच में होता है? तो देखिए भारत और ओमान, भारत और ओमान के मध्य ही नसीम अल बहर, नसीम अल बहर नाम का नौसैनिक अभियान होता है। Is that clear? ठीक है, ये याद रखने का, टू द पॉइंट याद रखने का बात है। ठीक है, तो यह जो है नसीम अल बहर जो होगा वह द्विपक्षीय अभियान किसके मध्य हो जाएगा? भारत और ओमान के बीच में। कोनेरू हम्पी निम्नलिखित में से किस खेल के उत्कृष्ट खिलाड़ी है? कोनेरू हम्पी किस खेल के उत्कृष्ट खिलाड़ी है? मुक्केबाजी, टेबल टेनिस, शतरंज या बिलियर्ड्स? तो कोनेरू हम्पी एक महान शतरंज के खिलाड़ी है। कौन से हो जाएंगे? ठीक है, और वर्ष 2000 में मात्र 15 साल की उम्र में इन्होंने जो है जी, एक चैंपियनशिप जीती थी। ओके ना, 2002 में 15 साल की आयु में ही चैंपियनशिप, 15 साल की आयु में चैंपियनशिप जीती थी, चैंपियनशिप जीती थी। ओके ना, चैंपियनशिप जीती, तो सही उत्तर होगा C. Khelo India, Khelo India youth game, Khelo India youth game 2020, Khelo India youth game 2020 का आधिकारिक मस्कट शुभंकर निम्नलिखित में से कौन सा था? तो देखो इसके आधिकारिक जो शुभंकर थे वो थे जया और विजया, जया और विजया, याया नहीं था यहां पर, जया और विजया था। ठीक है ना, तो यहां पर जब हम बात कर रहे हैं सही हो जाएगा जया। लद्दाख के अंदर इसको किया गया था। सेकंड वाला जो है वो गुलबर्गा में हुआ है। जनवरी 2020 में ईरान के तेहरान में इमाम खुमैनी विमान पतन से उड़ान के तुरंत बाद एक यात्री विमान दुर्घटनाग्रस्त हुआ था जिसमें 170 लोग मारे गए, जिसके अंदर 170 लोग मारे गए थे। यह वायुयान किसका था? यह वायुयान किसका था? कतर एयरवेज का, यूक्रेन इंटरनेशनल एयरलाइंस का, सिंगापुर एयरलाइंस का या कैथे पैसिफिक का? तो देखिए to the point current affair का यहां पर सवाल पूछा गया है। और ईरान के तेहरान के इमाम खुमैनी विमान एयरपोर्ट से यह उड़ा, ठीक है, और उड़ते ही यह क्या हो गया था? दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। यूक्रेन इंटरनेशनल एयरलाइन का यह विमान था, ओके ना, यूक्रेन, जिसमें 170 लोग मारे गए थे। मिलान एक बहुपक्षीय नौसैनिक अभ्यास 2020 निम्नलिखित में से किस शहर में आयोजित किया गया था? मिलान, इसमें बहुत से देशों की नौसेना आती है, नौसेना आती है। और यह कहाँ पर आयोजित किया गया था? यह किया गया था विशाखापत्तनम। कहाँ आयोजित किया गया था? विशाखापत्तनम में आयोजित किया गया था। विशाखापत्तनम जो कि आंध्र प्रदेश का एक शहर है। विशाखापत्तनम कहाँ का है? आंध्र प्रदेश का एक शहर है। Is that clear? Multilateral naval exercise, okay, multilateral exercise 2020 में, 2018 का जैसे अंडमान निकोबार में था, ओके ना, अंडमान निकोबार 1995 से यह आयोजित किया जा रहा है। भारत की जनगणना 2011, भारत की जनगणना सी चंद्रमौली इसके अध्यक्ष थे, ठीक है। भारत के निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा एक राज्य न्यूनतम आबादी वाला राज्य है? निम्न में से कौन सा राज्य न्यूनतम आबादी वाला राज्य है? महाराष्ट्र, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, ओडिशा या पंजाब? तो न्यूनतम आबादी वाला इनमें से, इनमें से न्यूनतम आबादी वाला जो राज्य है वो कौन सा हो जाएगा? पंजाब। कौन सा हो जाएगा मेरे मित्र? पंजाब हो जाएगा। निम्न राज्यों में से सबसे कम आबादी जो है वो कहां पर होगी? पंजाब में होगी, ठीक है ना। बाकी जो राज्य देखे जा रहे हैं, बाकी पंजाब की अपेक्षाकृत वहां पर ज्यादा आबादी है, पंजाब की अपेक्षा वहां पर ज्यादा आबादी। सबसे ज्यादा आबादी वाला जो राज्य है, सबसे ज्यादा आबादी वाला जो राज्य है वह कौन सा है? वह हो जाएगा उत्तर प्रदेश। सेकंड नंबर पर है महाराष्ट्र, फिर बिहार, वेस्ट बंगाल, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, राजस्थान, कर्नाटक, गुजरात, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, तेलंगाना, केरला, झारखंड, आसाम और सोलहवें नंबर पर आ रहा है पंजाब। सोलहवें नंबर पर आ रहा है पंजाब। पंजाब जो है बाकी सभी राज्यों में सोलहवें स्थान पर आ रहा है पंजाब। ओके, सोलहवें नंबर पर है पंजाब। ओके, तो सही उत्तर है पंजाब। तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी प्रश्न करंट अफेयर, पॉलिटी और हिस्ट्री से संबंधित पूछे गए थे वो यहाँ पर समाप्त होते हैं। अगली कड़ी में फिर आपसे मुलाकात करेंगे, फिर गुफ्तगू करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, राम राम, दुआ सलाम। मिलते हैं अगली कड़ी में।